हेलो गाइज, वेल्कम टु बैक माई चैनल आज हम हिबिसकस का डबल पैटल वाले प्लांस के बारे बात करेंगे देखें जेसे कि आपको दीख रहा है इसका घ्लार्व इसके बारे में हम बात करेंगे कि इसकी केर और इसमें हम ऐसा कौन सा फेटिलाइजर दें कि जो इसमें भरके फूल आएं खुब अच्छे जो ये हमें फूल दें इतनी 45 टंप्रेचर में भी ये प्लांट ऐसा है कि बहुत फ्लार्स देगा आपको जो मैं फटलाइजर बताऊंगी इससे आपको ना इसकी जो कली गिरती है वो गिरेगी उस सब के बारे में आपको बत आप देख रहे हो मैंने फटलाइजर दिया जब मैंने फटलाइजर इसको करा तो ये देखिये आपकी 15 दिन के बाद इस पर जो कलिया थी काफी कलिया आगी थी देखे मैं आपको दिखाऊंगी ये देखिए काफी कली हैं जो हैं इसमें बन गी हैं कुछ खिलने वाली हो रही हैं बहुत सारी कली हैं इसमें ये देखिए आपको मैं सारा एक करके से दिखाऊंगी ये सिर्ए पंगदा दिन के अंदर जो मैंने फटलाइजर दिया तो इसमें इतनी कली थी और उसके बाद में दिखाऊंगी उसके बाद का भी दिखाऊंगी कि वन मन्त में एकदम ये फूल हो गया था कोई भी ऐसी इसकी ब्रांच नहीं थी कि जिस पे कलिया ना हो और गाइस जो यह हमारा हिबिसकस प्लांट है जिसको हम गुड़हल भी बोलते हैं यह हमारा पर्मा पर्मनेंट प्लांट है सिरफ जो विंटर का टाइम होता है विन्टर के टाइम में यह हमें flowers ऐसा नहीं है कि स्टैम भी नहीं देता उस टैम नहीं देता इस टैम भी लेकिन еला इसके देता रहतील देता है यह चार से पांच साल पुराना है प्लांट मेरा देखे जैसे कि आपको इसकी स्टैम पूरी दिखी दी होगी इस पे कलिये देखिए आप पूरा कलियों से भराव है कुछ-कुछ है जहां अभी कलिया नहीं है सिर्फ 15 दिन में देखिए इतनी कलिया थी तो इसको हम इसे फूल सनलाइट चाहिए फूल सनलाइट में रखिए इसको लेकिन देखिए जैसे कि आप यह टंप्रेजर जो चल रहा है 40 42 45 इसमें क्या है कि नेट की जूरत है नेट इसलिए इसको शेड की जरूरत है क्योंकि जो इस टाइम की गर्मी है वो जो लीव्स है जो फ्लार्स है उसको बर्न कर देती है उसे जला देती है तो इसलिए इसको ली तो यह सनलविंग प्लांट है आप अगर इसको देखिए अगर आप इसको दो से तीन घंटे की अगर इसको धूप मिलती है तो इसमें ऐसा नहीं है कि यह नहीं चलेगा चलेगा फ्लार्स भी सबसके नइता पानी है मिलती है तो इसना बहुत अच्छे अच्छे थाहे! तो आपने इस्तीक धिया है इस़गत एलने इस Herren वाटरिंंग a अगर पानी उसमें खड़ा रहेगा तो जो प्लांट की पेड़ की जड़े हैं पौधे की वो सड़ेंगी तो उसे हमारा जो प्लांट है वो मर सकता है जो में रीजन है आपने पानी का इस चीज का जुरूर ध्यान रखने है अगर आपके पौट की जो मिट्टी है वो कि आप इसमें वार्टरिंग कर सकते हो और आप ऐसा भी कर सकते हो कि dif क्य का पानी तो अगर आप गाइस यह चीज भागला अच्छी है आप तो अगर अपने सभी plants पे स्प्रे करते हो एक टाइम पानी और एक टाइम अच्छे से प्रे करते हो अच्छे से नहलाते हो तो आप खुद देखना जो हमारे plants की growth है बहुत जादा अच्छी होती है आप कुछ plants को 920 से अप्र-ट करके और कुछ प्लान्कि करके आपको different खुद पता लगेगा आप ये चीज जरूर करना कि खुब अच्छे से plants को नहलाना है देखिए मेरा जो plants से मैं आपको दूर से दिखा रही हूँ इससे क्या है एक तो जो ये plants है इसमें जो millibugs, aphid spider mites किसी चीज का attack नहीं होगा क्योंकि जो हम daily इसको showering करेंगे तो उससे वो इस पर टिक नहीं पाएंगे तो ये भी जरूरी है और अगर आपके plants पे अगर कोई भी ऐसी बिमारी लगी है किसी चीज का attack है aphids उगहरा का तो आप neem oil का sprays के उपर कर सकते हो 1 लिटर में आप 1 spoon और half spoon आप कोई भी mild soap लेके और cooking oil उसकी कुछ half spoon cooking oil वो आप अच्छे से mix करके इस mixture को आप 1 लिटर की बॉटल में अच्छे से इसको डाल के अच्छे से प्रांट्स को पूरा स्प्रे कर दीजिए तीन तीन चार चार दिन अगर बहुत जाद है तो आप इसका डेली स्प्रे करिये अगर आप डेली कर रहे हो तो जो नहीं मॉइल है उसको वन स्पून की जगह आपने हाफ हाफ से थोड़ा कम कर देना है और अगर आप चार से पांस दिन के उस पर कर रहे हो तो आपने वही क्योंटिटी रखनी है अपने शिच का ध्यान दखना है तो इस पर क्या है कि अटैक होए गई नहीं और अगर आप एक चीज़ और कर सकते हो आप लसून और हरी मिर्च जो उसको अच्छे से उसमें चिली उसमें कटर में करके आप उसको उसको आप पानी में कुछ दिन के लिए चार से पांस दिन के लिए उसके बाद आप इस लिक्विड को आप अपने प्लांट्स में उस लिक्विड को पानी के अंदर एक से डे लिटर पानी के अंदर अच्छे से वो करके उससे भी स्प्रे कर सकते हो वह भी बहुत अच्छा आपके जो प्लांट्स में काम करेगा तो आप यह कर सकते आप में आपके बात करते देखिए ये मेरा फ्लार्स देखिए देखिए कितना सुन्दर है डबल पैटल एकदम खुब भरा हुआ देखिए एकदम रेड कलर है गाईज इसमें थोड़ा सा कलर चेंज होकर आ रहा है कैमरे में रेड कलर करें तो आपने इन सब चीजों का ध्य अब मैं आगे आपको बताती हूँ कि आपने इसमें फर्टिलाइजर क्या देना है जैसे कि इसमें बहुत सारी कलियां खोब अच्छे से कलियां आएंगी गाईज यह देखें गाईज यह जो है मैंने लिक्विड बनाया है फर्टिलाइजर मैं आपको दो तरीके का फर्टिलाइजर बताऊंगी कि आपने इसको कैसे फर्टिलाइज करना है यह देखें इसका है मैंने लिक्विड बना लिया देखें इस कलर में रहेगा इस टाइप का रह बॉटल में मैंने वन लिटर पानी लेके गाईज यह देखिए मैंने इसमें बना रखा था मैंने उसमें निकाला है कि ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि यह इस टाइप का होगा गाईज मैंने क्या कर रहा है यह देखिए यह है डिएपी यह देखिए इस टाइप के दाने है यह आपको जहां से आपको सीड मिलते हैं उन पर मिल जेगा यह डिएपी और देखिए यह है सीवीड ग्रेनवल फोम में है मेरे पास लिक्विड फोम में नहीं है यह देखिए ग्रैनवल फोम में है यह ऐसे दानेदार है यह जयरे यह है eaf और यह और ho ho गारे वन्स पून मेंने इस लिए गाईज इसास है जाना है आपने भी एसे ही करना है कि हरो निए और आET अच्छी एमसी जवंस भाटनो को मैंने डी एक gült देपी का लेना है आपने वन स्पून और आपने वन स्पून ही आपने ये लेना है ये वाला देखे मैंने स्पून ये वाले यूश कर रहे हूं बहुत बड़े वाला नहीं है ये प्लास्टिक के जो आते हैं सीवीड वन स्पून देपी वन स्पून मैंने सीवीड का लेके औ यूद्ध लिए देखिया है, उसको बनाना के ऐक लूटल में डाले पानी उसमें भर के मैंने इसको इसमें डिजॉल्व कर दिया, एक बहुत अच्छे से घुल गया दिया। और दूसरा देखिए यह है अगर आप DAP यूज नहीं करना चाहते तो आप यह बनाना यह देखिए जो हम केले खाते हैं उसके चिलके हैं बहुत अच्छे से धूप में सुका लिए इसको और सीवीड आप इन दोनों को यूज कर सकते हो क्या कर सकते हो कि पॉट के चारों तर इन दोनों को आपने दो लिटर पानी में अच्छे से मिक्स कर लेना जो आप लिक्विड बनाओगे न आपने इसको दो लिटर पानी में करना है एक एक चम्मच अगर आप ले रहे हो दो लिटर पानी में करके आपने प्लांट्स में हिविसकस में डाल दीजिए बहुत अगर आप डियेपी नहीं उस करना चाहते और गैनिक तो आपने जो केले के छिलके और सीविड इन दोनों को कर देना है तो आप देखना आपका जो प्रांस में है इतनी अच्छी ग्रोथ होगी एक चमक और बहुत बहुत ही बट्स होंगी इतने फूल होंगे उसमें क्या यूज क्या बुंग है यह लग रहा है यह तेन में लग रहा है जो तेल के वह दो आते देखिए इसमें बट्स किसमें देखिए गाइज देखिए कितनी कलियां भी है कोई सीपी स्टेम अश्ची नहीं तो आप ऍसको पहले दिखाय था उसमें कुछ ऐसी थी स्टेम जिन प को बता दिया यह देखिए बहुत भर जेगा आपका जो प्लांट्स हैं पूरा कोई भी स्टैम ऐसी नहीं होगी जिसमें ना हो गाईज अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू गाईज बाबाई